तो ये देखिए, तोड़ के दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं कितना खस्ता गोलगप्पा बना है सूजी के। बिल्कुल मैं इसको मैश कर रहा हूँ, एकदम मैश हो जा रहा है। तो बहुत आसान तरीका इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कि आप सूजी के गोलगप्पे घर पे हलवाई स्टाइल में आप कैसे बना सकते हो। जैसे मार्केट में हम लोग बनाते हैं वैसे ही सेम टू सेम बनेगा घर पे। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और हाँ, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है Soni kitchens में। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है उसको जरूर दबा लें, ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली वीडियोस हैं वो आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो suji ke golgappe बनाने के लिए सबसे पहले हमें सूजी चाहिए। सूजी आप कोई भी ले सकते हो, चाहे आपके पास मोटी सूजी है चाहे बारीक सूजी है। बारीक सूजी लेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैंने यहाँ पे एक कप यानी कि 200 ग्राम लिया है। एक कप अगर आप फुल भर के लेंगे ना तो 200 ग्राम 200 ग्राम हो जाएगा। अब इसमें हमें डालना है खस्ता करने के लिए ऑयल। ऑयल मैंने यहाँ पे डाला है 40 ग्राम के करीब। अगर मैं कप से बताऊँ तो एक चौथाई कप से बिल्कुल थोड़ा सा कम है। और यहाँ पे जितना हमने सूजी लिया है उसका हाफ हमें चाहिए गर्म पानी। गर्म पानी, ऑयल भी गर्म ही डालना है, पानी भी गर्म डालना है। तो मैंने 100 एम एल जो पानी लिया है और 40 एम एल ऑयल लिया है। तो आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स करें। पानी मैंने पूरा नहीं डाला था, अब धीरे धीरे करके पूरा हम इसमें पानी डाल देंगे। ये थोड़ा सा गीला ही रहेगा, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखना है इसको। और 100 एम एल पूरा ही डालना है, मतलब जितना भी आप सूजी ले रहे हो उसका हाफ पानी आपको डालना ही डालना है। तो मैंने यहाँ पे गर्म पानी ही डाला है। गर्म पानी से डालेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनेगा और बहुत ही जल्दी बना सकते हैं आप। ये देखिए, जब इस तरह से डो जैसा बन जाए तो इसको उठा उठा के थोड़ी देर तक ऐसे पटकना है। हलवाई ऐसे ही करते हैं, या फिर इसको अच्छी तरह से अपने हाथों से मैश कर दे, लेकिन 10 मिनट इसे पहले रख देते हैं, उसके बाद करते हैं। 10 मिनट के बाद अभी जो एक्स्ट्रा पानी होता है ना वो सूजी ने अब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब जब इसे मैश करेंगे तो ये बहुत अच्छे तरीके से मैश होगा और बहुत ही परफेक्टली ये बनेगा। तो हमें इसको अच्छे तरीके से मैश करना है। आप चाहो तो इसको उठा के ऐसे पटक भी सकते हो, मतलब किसी भी बोर्ड वगैरह पे ऐसे आप इसे पटक दें। हम तो वैसे जब मार्केट में बनाते हैं तो कढ़ाई में इसको गूंदना होता है, तो कढ़ाई में उठा उठा के इसको पटक देते हैं जोर जोर से, तो ये सेट हो जाता है। लेकिन अगर आप घर पे बना रहे हो तो इसको जल्दी से अच्छे तरीके से मैश कर ले। हाथों में चिपके तो थोड़ा बहुत ऑयल और लगा सकते हैं। उसके बाद जब बिल्कुल मैश हो जाए तो थोड़े से छोटे छोटे, जैसे भी मार्केट में आप या फिर जैसे भी आपको गोलगप्पे का साइज़ पसंद हो उस हिसाब से छोटे-छोटे हमें इसके पोर्शन तोड़ लेने हैं। ये देखिए, तो बाकी का रख देना है गीले कपड़े से ढक के, ताकि वो ड्राई ना हो ऊपर से। और थोड़े-थोड़े बनाना स्टार्ट करना है, मतलब एक ही बार में सारा नहीं बनाना। मैंने यहाँ पे दो मतलब कुछ तोड़े हैं और उसके बाद इसे मैं थोड़ा सा ऐसे लंबे शेप में दे रहा हूँ, क्योंकि जो suji ke golgappe होते हैं आपने देखा होगा कि लंबे लंबे होते हैं। तो इस तरीके से मैंने इसे लंबा कर लिया है और इसे हाथों से थोड़ा सा प्रेस करके इस तरह से बेल देना है। ये देखिए, लेकिन जब आप बेले तब आपने गैस पे ऑयल भी रखना है गर्म होने के लिए, ताकि हम इसे साथ के साथ डालते भी रहें। अगर आपने इसे बेल के पाँच मिनट या दस मिनट के लिए भी रख दिया तो ये फूलेंगे नहीं फिर। अभी तो मैं आपको बेल के दिखा रहा हूँ, अभी मैं आपको इसे फ्राई करके भी दिखाऊंगा। ये देखिए, अब मैं साथ के साथ बेलूंगा और साथ के साथ ही इसके अंदर मैं डालता भी रहूँगा। ये देखिए, और जैसे ही हम इसे इसमें डालेंगे, ऑयल जो है वो बिल्कुल अच्छे से गर्म होना चाहिए। तुरंत ही ये फूलना स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे ही आप इसमें डालेंगे, वन बाय वन बेलते जाना है आपको और तुरंत ही इसमें एक एक पीस आपको डालते जाना है। इसको हिलाने की ज़रूरत नहीं है, चलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप ही फूलेंगे। मतलब फुलाने की कोशिश करना बेकार है इसमें, ये अपने आप ही फूलेंगे। अगर फूलना होगा तो फूलेंगे, नहीं फूलना होगा तो आप कितना भी इसको चलाएंगे हिलाएंगे तब भी नहीं फूलेंगे। लेकिन suji ke golgappe बहुत आराम से अपने आप ही फूल जाते हैं। तो आप देख ही रहे हो, मैं इसको डायरेक्टली बेल के सीधा कढ़ाई में डाल रहा हूँ। देखिए मैं कढ़ाई में डाल रहा हूँ तो ये तुरंत ही फूलते जा रहे हैं। मतलब जैसे ही इसको मैं डाल रहा हूँ ये नीचे जा रहा है थोड़ा सा, और उसके बाद जब ऊपर आ रहा है तो ये थोड़ा सा मतलब फूलना स्टार्ट हो जाता है। ये देखिए, तो ऐसे ही सारे गोलगप्पे जो है वो हमें बना के रेडी कर लेने हैं। पहले मैंने दो चार पीस पहले बना के चेक कर लिया था, आपने देखा बगल में प्लेट में रखा हुआ है। तो ऐसे ही हमें सारे के सारे जो है वो बना के रेडी कर लेने हैं। ये देखिए, तो मैंने यहाँ पे जितने भी थे वो सारे मैंने टुकड़े तो तोड़ लिए हैं, लेकिन इस बार थोड़े से मैं पहले से ज़्यादा बड़े बना रहा हूँ। ये देखिए, तो थोड़े से जब बड़े बनाएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन लंबे लंबे बना रहा हूँ। आप चाहो तो गोल भी बना सकते हो, गोल भी बनाया जा सकता है, अच्छा लगता है गोल भी, लेकिन मार्केट में लंबे मिलते हैं इसीलिए मैं लंबे बना रहा हूँ। ये देखिए, तो इस तरीके से आप भी आसानी से घर पे बना सकते हो। जैसे ही आप इसमें डालेंगे तो ऑयल का टेम्परेचर आप इतना ध्यान रखना कि बिल्कुल हाई पे होना चाहिए गैस का फ्लेम, और गर्म होना चाहिए ऑयल बिल्कुल, ताकि ये तुरंत के तुरंत ही फूलने लग जाए। देखिए जैसे मैं इसमें डाल रहा हूँ ना, ये नीचे जा रहा है, उसके बाद ऊपर की तरफ आ रहा है और उसके बाद थोड़ा सा रुक के ये फूलने लग जा रहा है, मतलब तुरंत फूल जा रहा है। ये देख सकते हो आप ये। तो सारे गोलगप्पे फूल रहे हैं। इसमें से स्टार्टिंग में मैंने एक दो गोलगप्पे चेक किया था इसमें डाल के, तो वही नहीं फूले थे क्योंकि ऑयल का टेम्परेचर जो था वो कम था इसलिए नहीं फूला था। बाकी सारे गोलगप्पे हमारे फूल रहे हैं। ये देखिए, इसको अगर अब आपके गोलगप्पे जो है वो ना फूले तो आप क्या कर सकते हो कि इसे दोबारा से अच्छे तरीके से मैश करें डो को और उसके बाद फिर फटाफट से बनाएं तो ये फूलने लग जाएंगे। ये देखिए, और आप बेकिंग पाउडर वगैरह भी थोड़ा बहुत डाल सकते हो अगर नहीं फूल रहे तो हल्का सा एक पिंच आप बेकिंग पाउडर उसमें छिड़क सकते हो, तब भी फूलने लग जाते हैं। लेकिन वैसे डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ऐसे ही बहुत अच्छे से फूलने लग जाते हैं हमारे गोलगप्पे। तो सारे गोलगप्पे हमें इसी तरीके से रेडी कर लेना है। दो तीन बैच मैंने रेडी कर लिया है इसी तरीके से, और ये देख सकते हो काफ़ी सारे गोलगप्पे बन के रेडी हो गए। तो 200 ग्राम जो मैंने सूजी लिया था, 200 ग्राम सूजी में 40 से 45 गोलगप्पे बन के रेडी हो जाते हैं। अगर आपको ज़्यादा इसको खस्ता पसंद है तो आप क्या कर सकते हो, इस तरह से इसे डबल फ्राई कर सकते हो। देखिए, अगर आपको ज़्यादा खस्ता और ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक आपको रखना है, मतलब दो दिन तीन दिन आपको उसको रखना है, तो आप इसे डबल फ्राई करें, ना तो आपको डबल फ्राई करने की भी ज़रूरत नहीं है अगर आपको थोड़ा ज़्यादा क्रिस्पी पसंद है तो।
डबल फ्राई से क्या होता है कि ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है। देखिए मैंने इसको डबल फ्राई किया है तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो गए और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में और काफ़ी टाइट हो चुका है। मतलब ये ये देखिए। तो देखा दोस्तों आपने कितना परफेक्ट बना है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हाँ, इसमें मैंने पानी की रेसिपी नहीं बताई है, पानी का रेसिपी पहले अपलोड किया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हो। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.